तो सवाल यह है कि क्या इसका दोबारा मतलब रिजल्ट आएगा कि क्या होगा, क्योंकि आपको पता है दोस्तों भारतीय डाक सेवा जो है इंडियन पोस्ट में अड़तीस हज़ार नौ सौ छब्बीस पोस्ट पे मई से दोस्तों आवेदन हुआ था। और ये जो था इसमें एग्ज़ाम वगैरह नहीं हुआ था, इसमें जिसका जितना नंबर था उसको उतना ही ज़्यादा पहले वरीयता दिया गया था। तो यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट देख सकते हैं और इस पर हम अगर क्लिक करेंगे और मान लीजिए यहाँ पे हमने बिहार क्लिक कर लिया, ठीक है, तो ये पूरा का पूरा एक पीडीएफ खुलेगा। अब यहाँ पे मैं बता रहा हूँ कि क्या दिक्कत है। यहाँ पे क्या था ना कि अभी चेक तो चल नहीं रहा था, जो भी इसमें फॉर्म अप्लाई किया था उसका चेकिंग तो चल नहीं रहा था कि आपका कितना है क्या है। तो मनमाना कुछ लोग हो सकते हैं कि 90 परसेंट लोग सही इसमें फिलअप किए होंगे, लेकिन 10 परसेंट लोग कुछ ऐसे भी थे जिनको जॉब वगैरह से कुछ मतलब नहीं था, उनको लगा कि देखते हैं क्या होता है। तो मार्क्स क्या है ना कि वो लोग अप्लाई कर दिए थे 98 percent, ninety seven percent, ninety nine percent लिख करके भी उन्होंने डाल दिया था, मतलब अपने से भी। और बाकी सब तो जेन्युइन जिन्होंने डाला था उनका तो सही है, लेकिन जो लोग अपने मन से डाल दिया है कि मेरा सौ में सौ आया है, तो हो सकता है कि अब क्या होगा ना कि देखिए ये तो स्कैनिंग होगा उसके बाद। अब ये है कि आपका जो प्रक्रिया होगा जांच वगैरह का सात आठ दिन में पता चल जाएगा। छः सात तारीख से आपको एक क्लियर हो जाएगा, क्योंकि डी भी जब होगा डॉक्यूमेंट वगैरह का काम होता है इसमें, तो उसमें क्लियर हो जाता है, उसी समय दोबारा जांच होगा और जांच में पकड़ा जाएगा, तो पकड़ जाने पर फिर उसको हटा दिया जाएगा ना। तो जो लोग हटेंगे तो वो तो अभी तो ये जो है इंडियन post office ये जान रहा है कि उनका भी सिलेक्शन हो गया, क्योंकि आपने जो दिया नंबर उसके आधार पे चयन कर लिया गया। लेकिन अब क्या होगा ना कि अब चेकिंग पे जब धराएगा उस समय जब रिजेक्ट किया जाएगा तो बहुत सारे कैंडिडेट रिजेक्ट भी हो जाएंगे, आठ दिन में पता चल जाएगा। जब रिजेक्ट होंगे तो उनके जगह पर जिनका नहीं हुआ था, मतलब कि मान लीजिए कोई फर्जी तरीका से सौ परसेंट लिख दिया है तो उनका नहीं हुआ, तो कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनका इनके वजह से नहीं हुआ, तो उसके जगह पर ये लोग जा सकते हैं, ये चांस बन रहा है। तो यही बात है दोस्तों। अब इसमें क्या था ना कि परीक्षा नहीं हो रहा था, अब परीक्षा नहीं हो रहा था तो मनमाना लोग अपने तरह से अंक डाल दिए थे। अब अंक तो डाल दिए, इनको क्या पता कि नौकरी ऐसे थोड़ी मिल जाता है अंक डालने से। अंक डालने के बाद फिर जब वो फिर से स्कैनिंग होगा, टू लेयर थ्री लेयर में होता है, ऊपर तक जब तक आपको जॉब नहीं मिल जाता, दो तीन चार चरण में आपका ये जांच किया जाता है। तो जांच में क्या होता है, कंप्यूटराइज है सब ना आजकल, तो पता चल जाता है कंप्यूटर में सब कुछ ऐड है पहले से। तो जब डालेंगे तो उनका एक्चुअल कितना नंबर आया था वो बता देगा। तो अगर गलत पाए गए तो उनको हटाया जाएगा, तो उनके जगह पर नए लोगों को लिया जाएगा। इसी की वजह से कहा जा रहा है कि हो सकता है कि दोबारा रिजल्ट आ जाए। तो ये अभी नहीं पता चलेगा, अभी आठ दिन के बाद, आठ दिन देखिएगा सब कुछ क्लियर हो जाएगा। आ, ये मैं बात कर रहा हूँ भारतीय डाक सेवा का, ये सबका कट ऑफ निकाल दिया गया राज्यवार, और ये अड़तीस हज़ार पदों पर निकला था। जो भी खबर आएगी बताने का प्रयास करेंगे। अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे के साथ, तब तक इजाज़त दीजिए। जय हिंद।